100% गारंटी के साथ मैं कह सकती हूँ कि आपने बेबी अनियन की ऐसी सब्ज़ी कभी नहीं बनाई होगी और YouTube पे ना तो आपको इसकी रेसिपी मिलेगी। सो गाइस आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ छोटे वाले प्याज की एक बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी जो बच्चे हो या बड़े, इसका स्वाद कभी नहीं भूलेंगे बल्कि मांग मांग के खाएँगे। और इतना ही नहीं गाइस इस सब्ज़ी में मैं ऐड करने वाली हूँ कद्दू, जिसे कोहड़ा या पंपकिन भी कहते हैं। और अगर आपके घर में कोई ये नहीं खाता है ना तो ये रेसिपी आपके लिए बेस्ट है गाइज। आप इस तरीके से सब्ज़ी बना करके उन्हें खिला सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत चटपटी, खाने में बहुत ही मज़ेदार ये सब्ज़ी बन करके तैयार होगी और आप इसे पूरी, नान, पराठा, चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। क्योंकि ये रेसिपी स्पेशली मैंने अपनी सिस्टर के लिए बनाई थी, उसे कद्दू बिल्कुल नहीं पसंद है और उसने जब ये खाया तो उसे बिल्कुल नहीं पता चला। तो गाइस रेसिपी पसंद है तो Goldie's Kitchen के लिए एक लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करना। तो आइए शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम सब्जी का मसाला बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है। पैन में डालना है सूखा नारियल। तो हमने यहाँ पे लगभग थोड़ा सा सूखा नारियल लिया है, देखा जाए तो दो से तीन चम्मच के बराबर है ये। आप चाहें तो डेसिकेटेड कोकोनट का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस सबसे अच्छा है इस तरीके से आप नारियल ले लीजिए। अगर आपके पास कच्चा नारियल है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसी के साथ साथ हम यहाँ पे दो छोटे चम्मच हमने ले लिया है सफ़ेद वाले तिल। आप चाहें तो थोड़ा मूंगफली मखाना भी ले सकते हैं, पोस्तों का दाना भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बेसिक चीज़ों का इस्तेमाल करूँगी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, लगभग दो से तीन कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। और इन तीनों चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। तो हम इन्हें तब तक भूनेंगे जब तक कि इनका कलर हल्का सा बदल नहीं जाता है और हल्का सा क्रिस्पी नहीं जाते हैं। तो जैसे ही अच्छी तरीके से भुन जाएंगे, इनका कलर बदल जाएगा, हम इसमें बाकी के सारे मसाले ऐड करेंगे। तो हमें इसमें ऐड करना है सूखे मसाले। सूखे मसाले में मैं यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो साबुत धनिया का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, क्योंकि इन्हें भी भूनना है। तो एक बड़ा चम्मच हमने इसमें धनिया पाउडर ऐड कर दिया है। जीरा डाल देंगे आधा छोटा चम्मच के करीब। आप चाहें तो जीरा पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बस साबुत मसाले सबसे बेस्ट होंगे इस रेसिपी के लिए। और अब हम इसमें ऐड करने वाले हैं थोड़ा सा पोस्तो, काली मिर्च और लौंग। हमने इसमें ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बस थोड़ा सा ऐड करना है। अब क्या करेंगे, सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से भूनेंगे तब तक जब तक कि ये सारे साबुत मसाले और थोड़ा सा ये जो पाउडर वाले मसाले अच्छी तरीके से भून ना जाए। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छी तरीके से भुन जाएंगी, हमें इसमें ऐड कर देना है लहसुन की कलियाँ। तो ये जो लहसुन की कलियाँ है ना, लगभग चार से पाँच हमने लिए, इसे भी हल्का सा हमें रोस्ट करना है। साथ ही में हम इसमें एक कप प्याज ऐड करेंगे, जिन्हें हमने इस तरीके से रफली चॉप कर लिया है। तो प्याज डाल करके सभी चीज़ों को अब हम फिर से अच्छे से भूनेंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए। जब तक कि ये प्याज हल्का सा सॉफ्ट नहीं हो जाता है तब तक हमें इसे भून लेना है। सारे मसाले जब अच्छी तरीके से हल्का सा भून जाए और प्याज भी आपने देखा कि हल्का सा इसका कलर ट्रांसपेरेंट हो गया है, तो फ्लेम को ऑफ करके हमें इसे ठंडा करना है और फटाफट से हम नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बेबी अनियन लिया है, जिनका स्किन निकाल करके मैंने अच्छी तरीके से इन्हें वॉश कर लिया है।
और अब मैं आपको बताती हूँ कि इसे कैसे कट करना है। तो बेबी अनियन आपको दो तरीके मिलेंगे, एक कुछ इस तरीके से आपको लंबा वाला मिल जाएगा और एक इस तरीके से थोड़ा सा चपटा यानी फ्लैट वाला मिल जाएगा। तो जो भी आपको मिला आप दोनों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बेबी अनियन से मैंने सिरके वाली प्याज की रेसिपी शेयर की थी जो रेस्टोरेंट में खाई जाती है और काफ़ी ज़्यादा महंगे मिलते हैं। तो आप उसको कैसे अपने घर पे बना सकते हैं उसका वीडियो आपको ऊपर आई बटन दिख रहा होगा वीडियो के एंड में, या फिर आप डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिए, वहाँ पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो अब इस छोटे वाले प्याज को हमें इस तरीके से चार कट लगाना है। ये देखिए पूरा नहीं लगाना है, सिर्फ आधा आधा लगाना है, ताकि जब मैं इन्हें पकाऊं तो सारे मसाले इसमें जाए। तो इसी तरीके से सारे प्याज को हमें कट करना है। बहुत लोग क्या करते हैं, इस प्याज को कट करने के बाद इसमें हल्दी, नमक, चाट मसाला डाल करके इसे मैरिनेट करते हैं, उसके बाद इन्हें पकाते हैं। बट मैं आपको बहुत ही सिंपल सा तरीका बताऊंगी, टेस्ट बहुत अमेजिंग होगा, तो इसलिए मैं इसे इस तरीके से फटाफट से कट कर ले रही हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारे प्याज को अच्छी तरीके से कट कर लिया है। अब क्या करेंगे, इन्हें साइड में रखेंगे और मसालों को चेक कर लेंगे। तो मसाले भी बहुत ही अच्छी तरीके से ठंडे हो गए हैं। तो अब एक मिक्सर जार ले लेंगे और इस मिक्सर जार में हम मसालों को ऐड करेंगे, क्योंकि हमें इन्हें अच्छी तरीके से पीस लेना है। एकदम प्यूरी जैसा होता है, फाइन प्यूरी, उस तरीके से हमें इसे पीस करके तैयार करना है। और इसमें आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल करके अच्छी तरीके से हमें इसे पीस लेना है। तो हम इसका एकदम फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये फटाफट से इन्हें पीस लेते हैं। सो ये लीजिए, हमने इन्हें बहुत ही अच्छी तरीके से पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है, एकदम फाइन पेस्ट। तो एकदम परफेक्टली ये रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हमें डालना है ऑयल। तो हमने यहाँ पे तीन से चार बड़े चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल डाला है। मस्टर्ड ऑयल डालेंगे तो सुपर डुपर हिट है गाइस, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल बेस्ट होता है। ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे, तेज पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा हींग डाल देंगे। हींग जैसे अच्छी तरीके से पक जाए ना, हमें इसमें ऐड करना है पचफोरन। पचफोरन में थोड़ा सा राई होता है, सौंफ, जीरा, कलौंजी और थोड़ा सा मेथी दाना होता है, तो इससे पचफोरन तैयार होता है। तो हमने यहाँ पे एक छोटा चम्मच पचफोरन डाल दिया है। अच्छे से चटकने के बाद हमें इसमें ऐड करना है तैयार किया हुआ मसाला। तो ये मसाला ना हल्का सा भुना हुआ है, थोड़ा सा हम इसे और पकाएंगे। तो अच्छी तरीके से सारे मसाले डालने के बाद ना, जो मिक्सर जार में अगर थोड़ा सा मसाला रह जाए तो पानी डाल करके हमें इसे ऐड कर देना है इसी कढ़ाई में। और अब हम क्या करेंगे, इन्हें भी अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे ताकि मसाले अच्छी तरीके से और पक जाए। और जब ये मसाले हमारे अच्छे से पकेंगे ना, हम इसमें और भी बाकी बचे हुए इंग्रेडिएंट को ऐड करेंगे। तो मसाले को अच्छी तरीके से पकने के लिए हम क्या करेंगे, इसे ढक देंगे और ढक करके इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही पकने देंगे। उसके बाद मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊंगी। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि मसाले हमारे तीन से चार मिनट हो गए हैं पकते हुए, बहुत ही अच्छी तरीके से पक गए हैं। इसमें बहुत अच्छा अरोमा आ रहा है गाइस। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और I am sure आपको ये रेसिपी डेफिनेटली पसंद आने वाली है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे करी लीव्स और थोड़ी सी हरी मिर्च। इसी के साथ साथ हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर तीखी वाली, तो एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच के करीब। नमक ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार या दो छोटे चम्मच ऐड करेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं।
और हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला एक बड़ा चम्मच के करीब और अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए इसे भी पकने देंगे। सो मसाला वगैरह जब हल्का सा भून जाए ना, तब हम इसमें ऐड करने वाले हैं टमाटो प्यूरी। टमाटो प्यूरी इसमें टोटली ऑप्शनल होता है गाइस, अगर आपको डालना है तो डालिए, अदरवाइज आप स्किप कर सकते हैं। तो टमाटो प्यूरी ऐड करेंगे और अब हम इन्हें अच्छी तरीके से फिर से पकने देंगे। तो सभी चीज़ें हमारी हमने मिक्स कर दी है इसमें। अब क्या करेंगे, दो मिनट के लिए धीमी आंच पे पकने देंगे ताकि मसाले वगैरह अच्छे से पक जाए। और जैसे ही मसाले पक जाएंगे ना, हम इसमें बेबी अनियन ऐड कर देंगे, जिन्हें हमने मैरिनेट वगैरह कुछ नहीं किया था। और अब हम इसमें ऐड करेंगे इस तरीके से पम्पकिन। तो यहाँ पे जो कद्दू है ना, मैंने छिलके के साथ ही रखा था क्योंकि इसका छिलका मुलायम था। आप चाहें तो बिना छिलके के भी इस रेसिपी को तैयार कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे एक कप कद्दू लिया है, दो कप छोटे वाले अनियन लिए हैं और अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे पाँच से आठ मिनट के लिए अच्छी तरीके से पकने देना है। जितनी अच्छी तरीके से ये पकेगा उतना ही अच्छा इसका अरोमा आएगा और बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट होगा गाइस। तो अगर आपको लगे तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, बस इसी तरीके से ढक करके मुझे इसे सात से आठ मिनट के लिए पकने देना है। उसके बाद मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊंगी। सो फाइनली सात से आठ मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि जो सारी चीज़ें हैं काफ़ी अच्छी तरीके से पक गई हैं, जो ऑयल है ऊपर आ गया है और प्याज का कलर आप देख सकते हैं गाइस एकदम पूरी तरीके से बदल गया है, यानी कि ये धीरे-धीरे पक रहा है, इसका कलर ट्रांसपेरेंट हो रहा है। तो चलिए बचा हुआ हम इसमें और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्या करिए ना कि अगर आपको लगे कि इस सब्जी में अगर आप दही ऐड करना चाहें तो दही ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप क्या करिए इसमें थोड़ी सी मलाई डाल दीजिए। तो मैं यहाँ पर अमूल का थोड़ा सा मलाई ऐड करूँगी क्योंकि मेरे पास दही अवेलेबल नहीं था तो इसलिए मलाई का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। और इसी के साथ साथ हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया काट करके। आप कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं क्योंकि कसूरी मेथी भी अवेलेबल नहीं थी मेरे पास। तो अब मुझे क्या करना है, इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है। इस स्टेज पे आप चाहें तो थोड़ा सा चाट मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं हल्का सा खट्टापन के लिए, क्योंकि ये जो हमारी सब्जी ना हल्की सी खट्टी तीखी और हल्की सी स्वीट होगी, क्योंकि अनियन है तो अनियन हल्का सा स्वीट ही होना चाहिए, बिल्कुल भी तीखा और कड़वा वाला अनियन नहीं लेना आप। तो इस तरीके से हमें इस रेसिपी को तैयार करना है। तो सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद ना मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ थोड़ी सी चीनी हल्की सी मिठास के लिए। तो लगभग आधा छोटा चम्मच हमें इसमें चीनी ऐड कर देना है और थोड़ा सा मैंने इसमें चाट मसाला भी ऐड किया है, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला भी डाला है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। पानी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, अगर आपको थोड़ा सा इसे गीला चाहिए तो आप उस तरीके से आप इन्हें डाल सकते हैं। सारी चीज़ें ऐड करने के बाद अब मुझे इन्हें अच्छी तरीके से और पकाना है। तो लगभग पाँच से सात मिनट के लिए फिर से मुझे इन्हें अच्छे से पकने देना है। तो मैं इसे ढक दूंगी। उसके बाद मैं आपको इन्हें चेक करके दिखाऊंगी कि ये कितना स्टेज तक पका है या नहीं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच से सात मिनट हो गए हैं, सब्ज़ी हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार हो गई है और आप देख सकते हैं ना बहुत ज़्यादा अमेजिंग दिख रहा है। खुशबू इतनी मज़ेदार आ रही है ना गाइस कि अब कंट्रोल के बाहर है। अब फटाफट से इसे इंजॉय करने का मन कर रहा है। तो आइए फटाफट से एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए गाइस एकदम परफेक्ट वाली सब्ज़ी बनी है। तो इस तरीके से ना गाइस आप भी कद्दू और छोटे वाले प्याज की सब्ज़ी बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। I am sure आपको ये रेसिपी इतनी पसंद आएगी ना कि आप एक नहीं बल्कि बार बार बनाएँगे। तो इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिए और अब हम फटाफट से इन्हें सर्व कर लेते हैं। इस चटपटी सब्ज़ी को आप इंजॉय कर सकते हैं पूरी नान पराठा और गर्मा गर्म चावल के साथ। तो है ना गाइस बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी और आपने ट्राई की है तो इसकी पिक मुझे INSTAGRAM पे शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो गाइस आज के लिए इतना ही। तो मैं जल्द ही मिलूँगी आपके लिए और भी अमेजिंग से वीडियोस लेकर के। तब तक के लिए guys till then take care, bye bye, thank you for watching Goldie's Kitchen.